दोस्तो बिग बोस सीजन 16 के लाइफ फीड में इस समय घर के अंदर बुरी तरीके से हाहाकार मत चुका है ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तो बिग बोस ने गर के कप्तान यानि के गोतम विज को एक ऐसा दंड दे दिया है जिसकी वज़े से उसके बुरी तरीके से होस उड़ जुगे है दरसल हाली में कुछ समय पहले बिग बोस ने गर के अंदर की ब्लाइंड को बंद कर दिया था और गर के सभी कंटेश्टेंट को बाहर गार्डन एरिया में भेज दिया था इसके बाद घरवालों को यही लग रहा था कि किसी मेंटिनेंस की वज़े से बिग बोस ने ब्लाइंड्स को बंद किया है लेकिन दोस्तो जब ब्लाइंड्स खुले और घरवाले अपने अपने रूम में गए उस समय गोतम विज के होस उड़ गे ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों गोतम विज का जो खाने का राशन का समान था वो बिग वोस ने पूरी तरीके से गाइब कर दिया है उसकी जगह के ओल आटा और दाल छोड़ी है दरसल गोतम विज अक्सर गरवालों के सामने ये कहते वे दिखाई देते हैं कि वो ना तो सबजियां खाते हैं ना ही वो फल फ्रूट वगरा कुछ खाते हैं उनको तो बस रोटी और दाल से मतलब है आलांकि वो सिर्फ कहते हैं लेकिन खाते सब कुछ है इसलिए बिग बोस ने गोतम को सबग सिखाने के लिए अब उनके राशन का सामानी गाइब कर दिया है आप कैप्टन होने के बावजुद गोतम विज के पास के वला आटा और दाल बची है जिसके बाद ये देखना दिलचैस पोगा कि आप गोतम विज किस तरीके से अपना गुजारा करते हैं फिलाल दोस्तों बिग बोस का ये फेसला आपको कैसा लगा आप हमें कॉमेंट करके अपनी राएज जरूर बताएं वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नहीं हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि बिग बोस की हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले